अगर आपके marks neet में 120 से 250 के बीच में आए हैं तो ये वीडियो आपको लास्ट तक जरूर देखनी चाहिए। देखिए, हमारे पास काफ़ी सारे बच्चों के कमेंट्स आ रहे थे कि सर हमारे neet में इतने marks हैं, हमें college मिलेगा या नहीं मिलेगा, या फिर हमें क्या करना चाहिए। तो देखिए, हम चाहते हैं कि आपका बिल्कुल टाइम वेस्ट ना हो, इसलिए रोज़ रोज़ वीडियो ना अपलोड करके इस टॉपिक पर हम एक सिंगल वीडियो अपलोड कर रहे हैं। तो देखिए, यदि आपके marks 120 से 250 के बीच में हैं तो पहली बात तो यह है कि एनटीए के अकॉर्डिंग आप क्वालिफाई हैं। मतलब एनटीए ने साफ बोल दिया है इतने नंबर पर आपको कोई college Admission देने से मना नहीं कर सकता। लेकिन यहाँ प्रॉब्लम यह है कि आपसे ज़्यादा नंबर लाने वाले बच्चों को लाइन में आगे रखा जाता है एंड सीट भी लिमिटेड है, इसलिए आपका नंबर आते आते ही सीट भी ख़त्म हो जाती है। अब बात करते हैं कि आपको क्या करना चाहिए। देखिए, आपके सामने दो ऑप्शन आते हैं। नंबर वन Admission, यानी कि आप इसी साल Admission ले सकते हैं, एंड नंबर टू ड्रॉप। तो पहले हम बात कर लेते हैं Admission की। तो देखिए, यह ऑप्शन उन स्टूडेंट्स के लिए है जिन्हें लगता है कि अब उनसे आगे कुछ नहीं हो पाएगा। उन्हें लगता है कि हमने पूरी मेहनत की थी, अब हमारे पास ना तो टाइम है और ना ही हम इससे ज़्यादा मेहनत कर सकते हैं। देखिए, पहली बात तो यह है कि आपको इतने कम marks पर गवर्नमेंट college तो नहीं मिलेगा, पर प्राइवेट college में Admission आसानी से मिल जाएगा। तो यहाँ भी दो ऑप्शन है, private MBBS and private BAMS and BHMS। तो देखिए, नंबर वन, अगर आपकी इकोनॉमिक कंडीशन अच्छी है और आप महंगे college की फ़ीस को अफोर्ड कर सकते हैं तो आप इसी साल प्राइवेट एमबीबीएस में Admission ले सकते हैं, क्योंकि इतने कम marks पर आपको सस्ता एमबीबीएस college नहीं मिलेगा। एंड नंबर टू, अगर आपकी इकोनॉमिक कंडीशन अच्छी नहीं है तो आप इसी साल प्राइवेट बीएमएस या बीएचएमएस college में Admission ले सकते हैं, क्योंकि इसकी फ़ीस एमबीबीएस से बहुत कम रहती है। अब आते हैं ऑप्शन नंबर टू पर, यानी कि ड्रॉप पर। तो देखिए, जिन स्टूडेंट्स को लगता है कि हम अगली बार मेहनत करके अच्छे marks ला सकते हैं, तो वो स्टूडेंट एक बार और ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि इस बार अगर आपके marks कम है तो नेक्स्ट टाइम भी आपके marks कम आएंगे। हम ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट को जानते हैं जो कि एक बार तो neet का एग्ज़ाम क्वालिफाई नहीं कर पाए, लेकिन नेक्स्ट टाइम उन्होंने neet का एग्ज़ाम टॉप कर दिया।
देखिए, हमारे सामने ये NCERT की बुक रखी है। आप सभी जानते हैं कि हमारा neet का पेपर NCERT से ही लिया जाता है, यानी कि आपके जो बायोलॉजी के क्वेश्चंस आते हैं वो सभी NCERT से लिए जाते हैं, इसलिए आपको NCERT पढ़ना बहुत ज़रूरी होता है। और हम पूरे साल NCERT पढ़ते भी हैं, लेकिन कई बार बहुत से पॉइंट्स ऐसे होते हैं जो कि हमसे मिस हो जाते हैं, तो इसके लिए हमें बार-बार रिवीजन करना होता है, जो कि हम बार-बार इस बुक से नहीं कर पाते हैं। तो ऐसे में हमें चाहिए कोई ऐसी बुक जिसमें हमें उसके सारे पॉइंट्स मिल जाएँ। तो देखिए, हमने किया क्या है, हमने NCERT के सभी इंपॉर्टेंट लाइंस को पॉइंट्स में अरेंज किया है। तो यहाँ पे हमने जितनी भी इसकी इंपॉर्टेंट लाइंस हैं उन सभी को क्वेश्चन फॉर्म में ले लिया है। साथ ही साथ हमने ऐसे पॉइंट्स को भी लिया है जो कि प्रीवियस एग्जाम्स में पूछे गए हैं। तो देखिए, आपकी NCERT की बुक है, आपको ये पूरी बुक क्वेश्चन फॉर्म में इस बुक में मिल जाएगी, जिसका नाम है NCERT self assessment volume one. ये इसकी वॉल्यूम वन है और इसे आप NCERT self practice book भी कह सकते हैं, क्योंकि इससे आपका पूरा NCERT का अच्छा खासा रिवीजन हो जाएगा। आपको हम इसका एक चैप्टर दिखा देते हैं।
ये इसका पहला चैप्टर है द लिविंग वर्ल्ड. आपको इसमें इलेवंथ क्लास की एनसीईआरटी के सभी चैप्टर्स मिल जाएंगे। इसकी अच्छी बात यह है कि इसमें आपको एनसीईआरटी के सभी पॉइंट्स को क्वेश्चन फॉर्म में दिया हुआ है। जैसे कि यहाँ पे लिखा है एनसीईआरटी के पेज नंबर थ्री पे एक क्वेश्चन है, the twin characteristic of growth are increase in dash and dash of individuals. तो यहाँ पे आपको आंसर फिल करना है। इसी तरह से यहाँ पे एनसीईआरटी पेज नंबर फोर पे कुछ क्वेश्चन दिए हुए हैं, उन सभी को यहाँ पे लिखा हुआ है, आपको इन सभी को खुद से फिल करना है। और चैप्टर के लास्ट में यहाँ पे आपको इसके आंसर्स मिल जाएंगे। यहाँ पे आपको आंसर्स मैच करने हैं, मैच द आंसर्स। और आंसर्स के बाद में एक चेक बॉक्स दिया हुआ है, ये यहाँ पर चेक बॉक्स है जिसमें दिया है टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस, कि इसमें टोटल क्वेश्चन कितने थे, नंबर ऑफ क्वेश्चन अटैम्प्ट, आपने कितने क्वेश्चन इसमें से अटैम्प्ट किए हैं, और नंबर ऑफ क्वेश्चन करेक्ट, आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं और आपके कितने क्वेश्चंस गलत हुए हैं, और आपके टोटल marks आपको खुद से देने हैं। आपको सभी क्वेश्चंस इसी बुक से आपको मिल जाएंगे। आप इस बुक को परचेस कर सकते हैं। इस बुक का लिंक हम आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, जहां से आप इसे परचेस कर सकते हैं। इस बुक को बनाने में हमें पूरा एक साल लगा है, इसलिए ये बुक आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। हमने इसे काफ़ी एनालिसिस के आधार पर बनाया है, तो आप इसे ज़रूर से परचेस कर सकते हैं। आपको इससे बहुत ही अच्छी हेल्प मिलने वाली है neet एग्जाम के लिए। Thank you very much.